लीजिए सुनिए देवकी नंदन खत्री के लिखे उपन्यास, चंद्रकांता संतति के बाईसवें भाग के पहले बयान को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। भूतनाथ की अवस्था ने सबका ध्यान अपनी तरफ़ खींच लिया। कुछ देर तक सन्नाटा रहा और इसके बाद इंद्रदेव ने पुनः महाराज की तरफ़ देखकर कहा, महाराज, ध्यान देने और विचार करने पर सबको मालूम होगा कि आजकल आपका दरबार नाट्यशाला हो रहा है। नाटक खेलकर जो जो बातें दिखाई जा सकती हैं और जिनके देखने से लोगों को नसीहत मिल सकती है तथा मालूम हो सकता है कि दुनिया में जिस दर्जे तक नेक और बद, दुखिया और सुखिया, गंभीर और छिछोरे इत्यादि पाए जाते हैं, वे सब इस समय आपके यहाँ प्रत्यक्ष हो रहे हैं। ग्रह दशा के फेर में जिन्होंने दुख भोगा, वे भी मौजूद हैं और जिन्होंने अपने पैर में आप कुल्हाड़ी मारी, वे भी दिखाई दे रहे हैं। जिन्होंने अपने किए का फल ईश्वरीय इच्छा से पा लिया है, वे भी आए हुए हैं और जिन्हें अब सजा दी जाएगी, वे भी गिरफ़्तार किए गए हैं। बुद्धिमानों का ये कथन है कि जो बुरी राह चलेगा, उसे बुरा फल अवश्य मिलेगा। ठीक है, परंतु कभी कभी ऐसा भी होता है कि अच्छी राह चलने वाले तथा नेक लोग भी दुख के चंगुल में फंस जाते हैं और दुर्जन तथा दुष्ट लोग आनंद के साथ दिन काटते दिखाई देते हैं। इसे लोग ग्रह दशा के कारण कहते हैं, मगर नहीं, इसके सिवा कोई और बात भी ज़रूर है। परमात्मा की दी हुई बुद्धि और विचार शक्ति का अनादर करने वाले ही प्रायः संकट में पड़कर तरह तरह के दुख भोगते हैं। मेरे कहने का तात्पर्य यही है कि इस समय अथवा आजकल आपके यहाँ सब तरह के जीव दिखाई देते हैं। दृष्टांत देने के बदले केवल इशारा करने से काम निकलता है। हाँ, मैं ये कहना तो भूल ही गया कि इन्हीं में ऐसे भी जीव आए हुए हैं जो अपने किए का नहीं बल्कि अपने संबंधियों के किए हुए पापों का फल भोग रहे हैं और इसी से नाते और संबंध का गूढ़ अर्थ भी निकलता है। बेचारी लक्ष्मी देवी की तरफ़ देखिए, जिसने किसी का कुछ भी नहीं बिगाड़ा और फिर भी हद दर्जे की तकलीफ़ उठाकर भी ताज्जुब है कि जीती बच गई। ऐसा क्यों हुआ? इसके जवाब में मैं तो यही कहूँगा कि राजा गोपाल सिंह की बदौलत जो बेईमान दारोगा के हाथ की कठपुतली हो रहे थे और इस बात की कुछ भी खबर नहीं रखते थे कि उनके घर में क्या हो रहा है या उनके कर्मचारियों ने उन्हें कैसे जाल में फंसा रखा है। जिस राजा को अपने घर की खबर न होगी, वो प्रजा का क्या उपकार कर सकता है? और ऐसा राजा अगर संकट में पड़ जाए तो आश्चर्य ही क्या है? केवल इतना ही नहीं, इनके दुख भोगने का एक सबब और भी है। बड़ों ने कहा है कि स्त्री के आगे अपने भेद की बात प्रकट करना बुद्धिमानों का काम नहीं है। परंतु राजा गोपाल सिंह ने इस बात पर कुछ भी ध्यान न दिया और दुष्टा माया रानी की मोहब्बत में फंसकर तथा अपने भेदों को बताकर बर्बाद हो गए। सज्जन और सरल स्वभाव होने से ही दुनिया का काम नहीं चलता।
कुछ नीति का भी अवलंबन करना ही पड़ता है। इसी तरह महाराज शिवदत्त को देखिए, जिसे खुशामदगियों ने मिलजुल कर बर्बाद कर दिया। जो लोग खुशामद में पड़कर अपने को सबसे बड़ा समझ बैठते हैं और दुश्मन को कोई चीज नहीं समझते हैं, उनकी वैसी ही गति होती है जैसी शिवदत्त की हुई। दुष्टों और दुर्जनों की बात जाने दीजिए, उनके बुरे कामों का तो फल मिलना ही चाहिए, मिला ही है और मिलेगा ही। उनका जिक्र तो मैं पीछे करूंगा। अभी तो मैं उन लोगों की तरफ इशारा करता हूं जो वास्तव में बुरे नहीं थे, मगर नीत पर न चलने तथा बुरी सोहबत में पड़े रहने के कारण संकट में पड़ गए। मैं दावे के साथ कहता हूं कि भूतनाथ ऐसा नेक, दयावान और चतुर अय्यार बहुत कम दिखाई देगा, मगर लालच और अय्याशी के फेर में पड़कर ये ऐसा बर्बाद हुआ कि दुनिया भर में मुंह छिपाने और अपने को मुर्दा मशहूर करने पर भी इसे सुख की नींद नसीब न हुई। अगर ये मेहनत करके ईमानदारी के साथ दौलत पैदा करना चाहता तो आज इसकी दौलत का अंदाज करना कठिन होता, और अगर अय्याशी के फेर में न पड़ा होता तो आज नाती पोतों से इसका घर दूसरों के लिए नजीर गिना जाता। इसने सोचा कि मैं मालदार हूं, होशियार हूं, चालाक हूं और अय्यार हूं। कुल्टा स्त्री और रंडियों की सोहबत का मजा लेकर सफाई के साथ अलग हो जाऊंगा। मगर इसे अब मालूम हुआ होगा कि रंडियां अय्यारों के भी कान काटती हैं। नागर वगैरह के बर्ताव को जब ये याद करता होगा तब इसके कलेजे में चोट सी लगती होगी। मैं इस समय इसकी शिकायत करने पर उतारू नहीं हुआ हूं, बल्कि इसके दिल पर से पहाड़ सा बोझ हटाकर उसे हल्का करना चाहता हूं, क्योंकि इसे मैं अपना दोस्त समझता था और समझता हूं। हां, इधर कई वर्षों से इसका विश्वास अवश्य उठ गया था और मैं इसकी सोहबत पसंद नहीं करता था, मगर इसमें मेरा कोई कसूर नहीं। किसी का चाल चलन जब खराब हो जाता है तब बुद्धिमान लोग उसका विश्वास नहीं करते और शास्त्र की भी ऐसी ही आज्ञा है, अतएव मुझे भी वैसा ही करना पड़ा। यद्यपि मैंने इसे किसी तरह की तकलीफ नहीं पहुंचाई, परंतु इसकी दोस्ती को एकदम भूल गया। मुलाकात होने पर उसी तरह बर्ताव करता था जैसा लोग नए मुलाकाती के साथ किया करते हैं। हां, अब जबकि ये अपनी चाल चलन को सुधार कर आदमी बना है, अपनी भूलों को सोच समझकर पछता चुका है, एक अच्छे ढंग से नेकी के साथ नामवरी पैदा करता हुआ दुनिया में फिर दिखाई देने लगा है और महाराज भी इसकी योग्यता से प्रसन्न होकर इसके अपराधों को क्षमा कर चुके हैं। तब मैंने भी इसके अपराधों को दिली दिल में क्षमा कर इसे अपना मित्र समझ लिया है और फिर उसी निगाह से देखने लगा हूं जिस निगाह से पहले देखता था। परंतु इतना मैं जरूर कहूंगा कि भूतनाथ ही एक ऐसा आदमी है जो दुनिया में नेक चलने और बद चलने के नतीजे को दिखाने के लिए नमूना बन रहा है। आज ही अपने भेदों को प्रकट होते देख डरता है और चाहता है कि हमारे भेद छिपे के छिपे रह जाएं, मगर ये इसकी भूल है, क्योंकि किसी के ऐब छिपे नहीं रहते।
सब नहीं तो बहुत कुछ दोनों कुमारों को मालूम हो ही चुके हैं और महाराज भी जान गए हैं। ऐसी अवस्था में इसे अपना किस्सा पूरा पूरा बयान करके दुनिया में एक नजीर छोड़ देनी चाहिए और साथ ही इसके भूतनाथ की तरफ़ देखते हुए अपने दिल के बोझ को भी हल्का कर देना चाहिए। भूतनाथ, तुम्हारे दो चार भेद ऐसे हैं जिन्हें सुनकर लोगों की आँखें खुल जाएँगी और लोग समझेंगे कि हाँ, आदमी ऐसे ऐसे काम भी कर गुजरते हैं और उनका नतीजा ऐसा होता है। मगर ये तो कुछ तुम्हारे ही ऐसे बुद्धिमान और अनूठे अय्यार का काम है कि इतना करने पर भी आज तुम भले चंगे ही नहीं दिखाई देते हो, बल्कि नेक नामी के साथ महाराज के अय्यार कहलाने की इज़्ज़त भी पा चुके हो। मैं फिर कहता हूँ कि किसी बुरी नीयत से इन बातों का ज़िक्र मैं नहीं करता, बल्कि तुम्हारे दिल का खुटका दूर करने के साथ ही साथ जिसके नाम से तुम डरते हो, उन्हें तुम्हारा दोस्त बनाना चाहता हूँ। अतः तुम्हें बेखौफ अपना हाल बयान कर देना चाहिए। भूतनाथ, ठीक है, मगर क्या करूँ, मेरी जबान नहीं खुलती। मैंने ऐसे ऐसे बुरे काम किए हैं कि जिन्हें याद करके आज मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं और आत्महत्या करने की इच्छा होती है। मगर नहीं, मैं बदनामी के साथ दुनिया से उठ जाना पसंद नहीं करता। अतः जहाँ तक हो सकेगा, एक दफे नेकनामी अवश्य पैदा करूँगा। इंद्रदेव, नेकनामी पैदा करने का ध्यान जहाँ तक बना रहे अच्छा ही है, परंतु मैं समझता हूँ कि तुम नेकनामी उसी दिन पैदा कर चुके जिस दिन हमारे महाराज ने तुम्हें अपना अय्यार बनाया, इसलिए कि तुमने इधर बहुत ही अच्छे काम किए हैं और वे सब ऐसे थे कि जिन्हें अच्छे से अच्छा अय्यार भी कदाचित नहीं कर सकता था। चाहे तुमने पहले कैसी ही बुराई और कैसे ही खोटे काम क्यों न किए हों, मगर आज हम लोग तुम्हारे देनदार हो रहे हैं, तुम्हारे एहसान के बोझ से दबे हुए हैं और समझते हैं कि तुम अपने दुष्कर्मों का प्रायश्चित कर चुके हो। भूतनाथ, आप जो कुछ कहते हैं वो आपका बड़प्पन है, परंतु जो मैंने कुछ कुकर्म किए हैं, मैं समझता हूँ कि उनका कोई प्रायश्चित ही नहीं है। तथापि अब तो मैं महाराज की शरण में आ ही चुका हूँ और महाराज ने भी मेरी बुराइयों पर ध्यान न देकर मुझे अपना दासानुदास स्वीकार कर लिया है। इससे मेरी आत्मा संतुष्ट है और मैं अपने को दुनिया में मुँह दिखाने योग्य समझने लगा हूँ। मैं ये भी समझता हूँ कि आप जो कुछ आज्ञा कर रहे हैं, ये वास्तव में महाराज की आज्ञा है, जिसे मैं कदापि उल्लंघन नहीं कर सकता। अतः मैं आज अपनी अद्भुत जीवनी सुनाने के लिए तैयार हूँ, परंतु इतना कहकर भूतनाथ ने एक लंबी सांस ली और महाराज सुरेंद्र सिंह की तरफ़ देखा। सुरेंद्र सिंह, भूतनाथ, यद्यपि हम लोग तुम्हारा कुछ कुछ हाल जान चुके हैं, मगर फिर भी तुम्हारा पूरा पूरा हाल तुम्हारे ही मुँह से सुनने की इच्छा रखते हैं। तुम बयान करने में किसी तरह का संकोच न करो, इससे तुम्हारा दिल भी हल्का हो जाएगा और दिन रात जो तुम्हें खुटका बना रहता है वो भी जाता रहेगा।
भूतनाथ, जो आज्ञा। इतना कहकर भूतनाथ ने महाराज को सलाम किया और अपनी जीवनी इस तरह बयान करने लगा। भूतनाथ की जीवनी। भूतनाथ, सबके पहले मैं वही बात कहूँगा जिसे आप लोग अभी नहीं जानते। अर्थात मैं नौगढ़ के रहने वाले और देवी सिंह के सगे चाचा जीवन सिंह जी का लड़का हूँ। मेरी सौतेली माँ मुझे देखना पसंद नहीं करती थी और मैं उसकी आँखों में कांटे की तरह गड़ा करता था। मेरे ही सबब से मेरी माँ की इज़्ज़त और कदर थी और उस बांझ को कोई पूछता भी न था। अतएव वो मुझे दुनिया से ही उठा देने की फ़िक्र में लगी और ये बात मेरे पिता को भी मालूम हो गई। इसलिए जबकि मैं आठ वर्ष का था तो मेरे पिता ने मुझे अपने मित्र देवदत्त ब्रह्मचारी के सुपुर्द कर दिया, जो तेज सिंह के गुरु थे। चंद्रकांता पहले भाग के छठे बयान में तेज सिंह ने अपने गुरु के बारे में राजा बीरेंद्र सिंह से कुछ कहा था और महात्माओं की तरह नौगढ़ की उसी तिलिस्मी खोह में रहा करते थे जिसे राजा बीरेंद्र सिंह ने फतेह किया। मैं नहीं जानता कि मेरे पिता ने मेरे विषय में उन्हें क्या समझाया और क्या कहा, परंतु इसमें कोई संदेह नहीं कि ब्रह्मचारी मुझे अपने लड़के की तरह मानते, पढ़ाते लिखाते और साथ साथ अय्यारी भी सिखाते थे। परंतु जड़ी बूटियों के प्रभाव से उन्होंने मेरी सूरत में बहुत बड़ा फ़र्क डाल दिया था, जिसमें मुझे कोई पहचान न ले। मेरे पिता मुझे देखने के लिए बराबर उनके पास आया करते थे। इतना कहकर भूतनाथ कुछ देर के लिए चुप रह गया और सबके मुँह की तरफ़ देखने लगा। सुरेंद्र सिंह ताज्जुब के साथ, ओफो, क्या तुम जीवन सिंह के वही लड़के हो जिसके बारे में उन्होंने मशहूर कर दिया था कि उसे जंगल में से शेर उठा ले गया? भूतनाथ हाथ जोड़कर, जी हाँ। तेज सिंह, और आप वही हैं जिसे गुरुजी फिरकी कहकर पुकारा करते थे, क्योंकि आप एक जगह ज़्यादा देर तक बैठते न थे। भूतनाथ, जी हाँ। देवी सिंह, यद्यपि मैं बहुत दिनों से आपको भाई की तरह मानने लग गया हूँ, परंतु आज ये जानकर मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा कि आप वास्तव में मेरे भाई हैं। मगर ये तो बताइए कि ऐसी अवस्था में शेर सिंह आपके भाई क्यों कर हुए? वो कौन है? भूतनाथ, वास्तव में शेर सिंह मेरा सगा भाई नहीं है, बल्कि गुरु भाई और उन्हीं ब्रह्मचारी का लड़का है। मगर हाँ, लड़कपन ही से एक साथ रहने के कारण हम दोनों में भाई जैसी मोहब्बत हो गई थी। तेज सिंह, आजकल शेर सिंह कहाँ है? भूतनाथ, मुझे उनकी कुछ भी खबर नहीं है, मगर मेरा दिल गवाही देता है कि अब वे हम लोगों को दिखाई न देंगे। बीरेंद्र सिंह, सो क्यों?
भूतनाथ, इसीलिए कि वे भी अपने को छिपाए और हम लोगों से मिले जुले रहते और साथ ही इसके ऐबों से खाली न थे। सुरेंद्र सिंह, खैर कोई चिंता नहीं। अच्छा तब? भूतनाथ, अतः मैं उन्हीं ब्रह्मचारी के पास रहने लगा। कई वर्ष बीत गए, पिताजी मुझसे मिलने के लिए कभी कभी आया करते थे और जब मैं बड़ा हुआ तो उन्होंने मुझे अपने से जुदा करने का सबब भी बयान किया और वे ये जानकर बहुत प्रसन्न हुए कि मैं अय्यारी के फन में बहुत तेज और होशियार हो गया हूँ। उस समय उन्होंने ब्रह्मचारी जी से कहा कि इसे किसी रियासत में नौकर रख देना चाहिए, तब इसकी अय्यारी खुलेगी। मुख्तसर ये है कि ब्रह्मचारी जी ही की बदौलत मैं गदाधर सिंह के नाम से रणधीर सिंह जी के यहाँ और शेर सिंह महाराज दिग्विजय सिंह के यहाँ नौकर हो गए और ये जाहिर किया गया कि शेर सिंह और गदाधर सिंह दोनों भाई हैं और दोनों आपस में प्रेम भी ऐसा ही रखते हैं। उन दिनों रणधीर सिंह जी की जमींदारी में तरह तरह के उत्पात मचे हुए थे और बहुत से आदमी उनके जानी दुश्मन हो रहे थे। उनके आपस वालों को तो इस बात का विश्वास हो गया था कि अब रणधीर सिंह जी की जान किसी तरह नहीं बच सकती, क्योंकि उन्हीं दोनों उनका अय्यार श्री सिंह दुश्मनों के हाथों से मारा जा चुका था और खूनी का कुछ पता नहीं लगता था। कोई दूसरा अय्यार भी उनके पास नहीं था, इसलिए वे बड़े ही तरद्दुद में पड़े हुए थे। यद्यपि उन दिनों उनके यहाँ नौकरी करना अपनी जान खतरे में डालना था, मगर मुझे इन बातों की कुछ भी परवाह न हुई। रणधीर सिंह जी भी मुझे नौकर रखकर बहुत प्रसन्न हुए। मेरी खातिरदारी में कभी किसी तरह की कमी नहीं करते थे। इसके दो सबब थे। एक तो उन दिनों उन्हें अय्यार की सख्त जरूरत थी, दूसरे मेरे पिता से और उनसे कुछ मित्रता भी थी, जो कुछ दिनों के बाद मुझे मालूम हुई। रणधीर सिंह जी ने मेरा ब्याह भी शीघ्र ही करा दिया। संभव है कि इसे भी मैं उनकी कृपा और स्नेह का कारण समझूं, पर यह भी हो सकता है कि मेरे पैर में गृहस्थी की बेड़ी डालने और कहीं भाग जाने लायक न रखने के लिए उन्होंने ऐसा किया हो, क्योंकि अकेला और बेफिक्र आदमी कहीं पर जन्म भर रहे और काम करे, इसका विश्वास लोगों को कम रहता है। खैर जो कुछ हो, मतलब ये है कि उन्होंने मुझे बड़ी इज्जत और प्यार के साथ अपने यहाँ रखा और मैंने भी थोड़े ही दिनों में ऐसे अनूठे काम कर दिखाए कि उन्हें ताज्जुब होता था। सच तो ये है कि उनके दुश्मनों की हिम्मत टूट गई और वे दुश्मनी की आग में आप ही जलने लगे। कायदे की बात है कि जब किसी के हाथ से दो चार काम अच्छे निकल जाते हैं और चारों तरफ उसकी तारीफ होने लगती है, तब वो अपने काम की तरफ से कुछ बेफिक्र हो जाता है। वही हाल मेरा भी हुआ। आप जानते ही होंगे कि रणधीर सिंह जी का दयाराम नामक एक भतीजा था, जिसे वो बहुत प्यार करते थे और वही उनका वारिस होने वाला था। उसके माँ बाप लड़कपन ही में मर चुके थे।
मगर चाचा की मोहब्बत के सबब उसे भी बाप के मरने का दुख मालूम न हुआ। वो यानी दयाराम उम्र में मुझसे कुछ छोटा था, मगर मेरे और उसके बीच में हद दर्जे की दोस्ती और मोहब्बत हो गई थी। जब हम दोनों आदमी घर पर मौजूद रहते तो बिना मिले जी नहीं मानता था। दयाराम का उठना बैठना मेरे यहाँ ज्यादा होता था। अक्सर रात को मेरे यहाँ खा पी कर सो जाता था और उसके घर वाले भी इसमें किसी तरह का रंज नहीं मानते थे। जो मकान मुझे रहने के लिए मिला था वो निहायत उम्दा और शानदार था। उसके पीछे की तरफ एक छोटा सा नजरबाग था जो दयाराम के शौक की बदौलत हरदम हरा भरा गुंजान और सुहावना बना रहता था। प्रायः संध्या के समय हम दोनों दोस्त उसी बाग में बैठकर भांग बूटी छानते और संध्योपासन से निवृत्त होकर रात गए तक गपशप किया करते। जेठ का महीना था और गर्मी हद दर्जे की पड़ रही थी। पहर रात बीत जाने पर हम दोनों दोस्त उसी नजरबाग में दो चारपाइयों के ऊपर लेटे आपस में धीरे धीरे बातें कर रहे थे। मेरा खूबसूरत और प्यारा कुत्ता मेरे पायतानी की तरफ एक पत्थर की चौकी पर बैठा हुआ था। बात करते करते हम दोनों को नींद आ गई। आधी रात से कुछ ज्यादा बीती होगी जब मेरी आंख कुत्ते के भौंकने की आवाज से खुल गई। मैंने उस पर कुछ विशेष ध्यान न दिया और करवट बदलकर फिर आंखें बंद कर लीं, क्योंकि वो कुत्ता मुझसे बहुत दूर और नजरबाग के पिछले हिस्से की तरफ था। मगर कुछ ही देर बाद वो मेरी चारपाई के पास आकर भौंकने लगा और पुनः मेरी आंख खुल गई। मैंने कुत्ते को अपने सामने बेचैनी की हालत में देखा। उस समय वो जुबान निकालते हुए जोर जोर से हाँफ रहा था और दोनों अगले पैरों से जमीन खोद रहा था। मैं अपने कुत्ते की आदतों को खूब जानता और समझता था, अतः उसकी ऐसी अवस्था देखकर मेरे दिल में खुटका हुआ और मैं घबराकर उठ बैठा। अपने मित्र को भी उठाकर होशियार कर देने की नीयत से मैंने उसकी चारपाई की तरफ देखा, मगर चारपाई खाली पाकर मैं बेचैनी के साथ चारों तरफ देखने लगा और उठकर चारपाई के नीचे खड़े होने के साथ ही मैंने अपने सिराहने के नीचे से खंजर निकाल लिया। उस समय मेरा नमक हलाल कुत्ता मेरी धोती पकड़कर बार बार खींचने और बाग के पिछले हिस्से तरफ चलने का इशारा करने लगा और जब मैं उसके इशारे के मुताबिक चला तो धोती छोड़कर आगे आगे दौड़ने लगा। कदम बढ़ाता हुआ मैं उसके पीछे पीछे चला। उस समय मालूम हुआ कि मेरा कुत्ता जख्मी है, उसके पिछले पैर में चोट आई है, इसलिए वो पैर उठाकर दौड़ता था। अतः कुत्ते के पीछे पीछे चलकर मैं पिछली दीवार के पास पहुंचा, जहां मालती और मोमियानी की लताओं के सबब घना कुंज और पूरा अंधक हो रहा था। कुत्ता उस झुरमुट के पास जाकर रुक गया और मेरी तरफ देखकर दुम हिलाने लगा। उसी समय मैंने झाड़ी में से तीन आदमियों को निकलते हुए देखा, जो बाग की दीवार के पास चले गए और फुर्ती से दीवार लांघ कर पार हो गए। उन तीनों में से एक आदमी के हाथ में एक छोटी सी गठरी थी, जो दीवार लांघते समय उसके हाथ से छूटकर बाग के भीतर ही गिर पड़ी।
निस्संदेह वो गठरी लेने के लिए भीतर को लौटता, मगर उसने मुझे और मेरे कुत्ते को देख लिया था, इसलिए उसकी हिम्मत न पड़ी। गठरी गिरने के साथ ही मैंने जफीर बजाई और खंजर हाथ में लिए हुए ही उस आदमी का पीछा करना चाहा, अर्थात दीवार की तरफ बढ़ा, मगर कुत्ते ने मेरी धोती पकड़ ली और झाड़ी की तरफ हटकर खींचने लगा, जिससे मैं समझ गया कि इस झाड़ी में भी कोई छिपा हुआ है जिसकी तरफ कुत्ता इशारा कर रहा है। मैं संभल कर खड़ा हो गया और गौर के साथ उस झाड़ी की तरफ देखने लगा। उसी समय पत्तों की खड़खड़ाहट ने विश्वास दिला दिया कि इसमें कोई और भी है। मैं इस ख्याल से कि जिस तरह पहले तीन आदमी दीवार लांग कर भाग गए हैं, उसी तरह इसको भी भाग जाने न दूंगा, घूमकर दीवार की तरफ चला गया। उस समय मैंने देखा कि एक चार डंडे की सीढ़ी दीवार के साथ लगी हुई है, जिसके सहारे वे तीनों निकल गए थे। मैंने वो सीढ़ी उठाकर उस गठरी के ऊपर फेंक दी जो उसके हाथ से छूटकर गिर पड़ी थी, क्योंकि मैं उस गठरी की हिफाजत का भी ख्याल कर रहा था। सीढ़ी हटाने के साथ ही दो आदमी उस झाड़ी में से निकले और बड़ी बहादुरी के साथ मेरा मुकाबला किया और मैं भी जी तोड़कर उनके साथ लड़ने लगा। अंदाज से मालूम हो गया कि गठरी उठा लेने की तरफ ही उन दोनों का विशेष ध्यान है। आप सुन चुके हैं कि मेरे हाथ में केवल खंजर था, मगर उन दोनों के हाथ में लंबे लंबे लठ थे और मुकाबला करने में भी वे दोनों कमजोर न थे। अतः मुझे अपने बचाव का ज्यादा ख्याल था और मैं तब तक लड़ाई खत्म करना नहीं चाहता था जब तक मेरे आदमी न आ जाएं, जिन्हें जफील देकर मैंने बुलाया था। आधी घड़ी से ज्यादा देर तक मेरा उनका मुकाबला होता रहा। उसी समय मुझे रोशनी दिखाई दी और मालूम हुआ कि मेरे आदमी चले आ रहे हैं। उनकी तरफ देखकर मेरा ध्यान कुछ बटा ही था कि एक आदमी के हाथ का लठ मेरे सिर पर बैठा और मैं चक्कर खाकर जमीन पर गिर पड़ा। अभी आप सुन रहे थे देवकीनंदन खत्री के लिखे उपन्यास चंद्रकांता संतति के बाईसवें भाग के पहले बयान को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में।